कोविट को ध्यान में रखते हुए निर्वाचन आयोग ने बचाव एवं सुरक्षा का पुखता इंतजाम किया है मतदान केंद्र को मतदान के एक दिन पहले एवं मतदान के दिन कोविट प्रोटोकॉल के तहट सानिटाइज किया जाएगा स्वास्थ कर्मी के द्वारा हर मतदाता का थर्मल स्क्रीनिंग किया जाएगा एवं बूथ पर हाथ सानिटाइज करने की व्यवस्था रहेगी अगर किसी व्यक्ति का तापमान मानक से ज्यादा पाया जाता है तो उसका तापमान 30 मिनट बाद दोबारा लिया जाएगा और यदि तापमान फिर भी मानक से अधिक पाया जाता है तो उनको पूर्व मुद्र टोकन उपलब्ध कराते हुए अंतिम घंटे में मतदान के लिए बुलाया जाएगा हर मतदाता को पूरी प्रक्रिया के लिए गलव्स दिया जाएगा कतार के लिए दो गज की दूरी पर गोले बनाए जाएगे मतदान केंद्र में मतदान से संबंधित सारे कर्मी, मास्क, गलव्स पहन कर ही अपना कारे करेंगे सभी मतदाता मास्क पहन कर बूथ पर आएंगे एवं P1 के सामने अपना मास्क हटा कर पहचान देंगे कोविट से संक्रमित या संदिक्ध व्यक्तियों के मतदान के समय सभी कर्मी को PPE किट पहनना अनिवारे होगा वोट देने के उपरांत निर्वाचक हैंड गलव्स को मतदान कक्ष के बाहर रखे गए कूड़े दान में डालेंगे एवं हाथ सानिटाइज करते हुए वापस जाएंगे